शुप्रभाद आज हम करेले के खेती से संबंदित बात करेंगे करेले जब हम लगाते हैं तो इसके जो बेल है उसको कैसे हम इसमें चढ़ाते हैं और इसके लिए क्या तैरी करना पड़ता है देखे इस तरीके से धागा इसमें डाला याता है इस तरीके से आप बहुत कम लागत में इस तरीके से आप तैरी कर सकते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं ये देखिए ये है हल्दी का खेती भी हम बगल में लगा रखे हैं और इसके बगल में हम लगा रहे हैं भी यह देखिए इसको कोई भी आसानी से सीख सकता है एक बार बताने पर ज्यादा इसमें टेक्निकल जालेज की जुरत नहीं है एक बार बताओ तो कोई भी कर सकता है धन्यवाद किसान भाईयो मैं आगे और वीडियो बनाऊंगे तब त